नमस्कार दोस्तों, naveen pollyshetty एक ऐसे एक्टर हैं जो पिछले कुछ समय से साउथ फिल्मों में कामयाबी की सीढ़ियां चढ़ते जा रहे हैं। प्रेजेंट टाइम में rising star की छवि इनमें साफ तौर पर देखी जा सकती है। अगर आप नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं, यही वो एक्टर हैं जिन्होंने agent Sai Srinivasa Athreya film में लीडिंग रोल प्ले किया था। फिल्म को लोगों ने खूब पसंद किया और नवीन की एक्टिंग की भी काफ़ी तारीफ हुई। हाल में ही इनकी फिल्म jathi ratnalu ने 4 करोड़ के बजट में 75 करोड़ की धाकड़ कमाई करी है और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डबल ब्लॉकबस्टर साबित हुई है। लॉकडाउन के बाद की ये फिल्म सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल मानी जा रही है। इसी के साथ naveen pollyshetty के प्रति लोगों का फेथ और भी बढ़ चुका है। ये एक ऐसे एक्टर हैं जिन्होंने बिना गॉडफादर के अपने दम पर साउथ में जगह बनाई है। इनकी जर्नी काफ़ी इंटरेस्टिंग और इंस्पायरिंग रही है। शायद ही कोई एक्टर इतना संघर्ष करके आगे बढ़ा होगा। इन्होंने यूट्यूब से लेकर फिल्मों में छोटे-छोटे रोल्स भी निभाए हैं। जब बॉलीवुड में बात नहीं बनी तो ये साउथ चले गए, जहां इनके टैलेंट को पहचाना गया और इन्हें काम मिलने लगा। Thanks to the Telugu film industry जिन्होंने naveen pollyshetty को लीड रोल देकर एक आउटसाइडर को मौका दिया। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम naveen pollyshetty की लाइफ के अप्स एंड डाउन से लेकर सफलता पाने तक के सफर पर चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो के साथ बने रहें। दोस्तों, naveen pollyshetty का जन्म 26 दिसंबर साल 1989 को हैदराबाद, आंध्र प्रदेश में हुआ। इनके पिता का नाम है पी राजकुमार, जो कि एक फार्मास्यूटिकल बिजनेसमैन हैं। वहीं इनकी मां का नाम है मंजुला पॉलीशेट्टी, जो कि एक फॉर्मर बैंक एम्प्लॉय हैं। इनकी फैमिली काफ़ी वेल एजुकेटेड है। इनके यहाँ आई आई टीयंस और इंजीनियर्स की लाइन लगी है। इनकी प्राइमरी स्कूलिंग हैदराबाद से पूरी हुई। ये बचपन से ही फिल्मों को लेकर काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड रहते थे, लेकिन फैमिली प्रेशर के चलते इन्होंने अर्ली एज में ही रिजर्व बैंक को ज्वाइन करने का मन बना लिया। इंटरमीडिएट के बाद naveen pollyshetty ने Maulana Azad National Institute of Technology join कर लिया और यहां से इन्होंने अपनी सिविल इंजीनियरिंग की डिग्री कंप्लीट करी। दोस्तों, नवीन बचपन से ही कल्चरल एक्टिविटीज़ में काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व रहा करते थे और कॉलेज के दौरान ही इन्होंने आरजे हंट कॉन्टेस्ट को जीत लिया, जो कि हैदराबाद रेडियो 91.1 ने ऑर्गेनाइज किया था। कुछ समय तक इन्होंने as a part time RJ के तौर पर भी काम किया। खैर, इंजीनियरिंग पूरी होने के बाद इनको प्लेसमेंट मिल गया और ये पुणे की एक कंपनी में जॉब करने लगे। लेकिन यहाँ पर ये बोर हो रहे थे, साथ ही साथ इन्हें किसी भी तरह एक्टिंग करने का मौका नहीं मिल पा रहा था। तंग आकर naveen pollyshetty ने इस जॉब से रिजाइन दे दिया और ये मुंबई चले आए। इन्होंने मुंबई में एक्टर बनने की पूरी कोशिश करी, लेकिन कुछ हो नहीं पाया। इन्हें एक फिल्म में काम करने का मौका मिला। फिल्म थी शोर इन द सिटी। इनका रोल इतना छोटा था कि इन्हें क्रेडिट तक नहीं दिया गया। फाइनेंशियल सिचुएशन भी खराब हो गई थी। जब नवीन को किसी भी तरह एक्टिंग की अपॉर्चुनिटी नहीं दिखी तो इन्होंने इंग्लैंड की एक टेलीकॉम कंपनी को ज्वाइन कर लिया और कुछ समय एक्टिंग से ब्रेक ले लिया। कुछ ही समय में नवीन को रियलाइज हो गया कि ये ऐसी जॉब्स के लिए नहीं बने हैं।
बहरहाल इंग्लैंड में रहते हुए इन्होंने एक्टिंग का फुल कोर्स भी कर लिया। इन्होंने इंडिया वापस आकर बेंगलोर में एक्टिंग के कई वर्कशॉप भी किए। इन्होंने अपनी फैमिली को नहीं बताया कि इन्होंने जॉब छोड़ दी है। इन्होंने बोला कि ये कुछ टाइम के लिए वेकेशन पर आए हैं। शुरुआत में इनकी प्लानिंग बॉलीवुड में काम करने की थी। ये एक बार फिर मुंबई आए और स्ट्रगल करने लगे। नवीन ने इस दौरान कई सारे लाइव इवेंट्स को भी होस्ट किया और इन्होंने कई सेल्स की भी जॉब करी। दोस्तों, नवीन अब हिंदी के साथ साथ तेलुगु फिल्मों में भी हाथ पैर मारने लगे थे। इन्होंने 2012 की Telugu film life is beautiful और 2013 की Telugu film D for Draupadi में काम किया। डी फॉर द्रौपदी में इनका मेजर रोल था और फिल्म ने भी बॉक्स ऑफिस पर ठीक ठाक कमाई करी। इसके बाद 2014 में इनको अपने फेवरेट स्टार महेश बाबू की फिल्म नैनेको डाइन में काम करने का मौका मिला। इस फिल्म में ये महेश बाबू के दोस्त के रोल में नजर आए। दोस्तों, नवीन के पास कुछ और भी प्रोजेक्ट थे, लेकिन इनके कुछ प्रोजेक्ट बीच में ही अटक गए। इसके बाद naveen pollyshetty थिएटर और कॉमेडी की ओर शिफ्ट हो गए। अल्टीमेटली नवीन एक स्टैंड अप कॉमेडियन बन गए और ओपन माइक करने लगे। तभी AIB वालों की नज़र इन पर पड़ी। बेसिकली ये एक मुंबई बेस्ड कंपनी थी जिसका खुद का यूट्यूब चैनल था। AIB वालों ने naveen pollyshetty को अपने ग्रुप में जोड़ लिया और अब ये धड़ल्ले से कॉमेडी करने लगे और इनकी वीडियोस को यूट्यूब पर अपलोड किया जाने लगा। इनके वीडियोस यूट्यूब पर आज भी अवेलेबल हैं, आप चाहें तो देख सकते हैं। बस यूट्यूब पर सर्च करिए naveen pollyshetty AIB, इनके सारे वीडियोस आ जाएंगे। इन्होंने 2015 में AIB honest Indian wedding, मस्ती और चाइनीज भसड़ जैसी यूट्यूब सीरीज में काम किया। इसी दौरान 24 वालों की नज़र नवीन की AIB video पर पड़ी और इन्हें 24 सीरीज में कास्ट कर लिया गया। सीरीज के हीरो थे अनिल कपूर और इनको सेंट्रल कैरेक्टर कुश सावंत का रोल करने का मौका मिला। 2017 में ये AIB की series honest engineering campus placement में एवरेज मिश्रा के रोल में नजर आए। इस सीरीज में इनका मोनोलॉग काफी फेमस हुआ और ये कैरेक्टर इंटरनेट सेंसेशन बन गया और naveen pollyshetty देखते ही देखते यूट्यूब के स्टार बनकर चमक गए। अब इनकी पहचान बन चुकी थी और इनके काम को भी पसंद किया जा चुका था। इन्होंने फिल्मों में आने का फिर से ट्राई किया। इन्होंने बॉलीवुड में काम पाने की बहुत कोशिश करी। काफ़ी स्ट्रगल के बाद भी इन्हें किसी ने काम नहीं दिया। अब ये साउथ इंडस्ट्री में काम तलाशने लगे। तेलुगु इंडस्ट्री ने इनके काम को सराहा और इन्हें फिल्मों में काम करने का मौका दिया। तकरीबन 10 सालों के लंबे संघर्ष के बाद naveen pollyshetty को पहली फिल्म मिली जिसमें इनको बतौर लीड हीरो साइन किया गया। फिल्म थी agent sai Srinivasa Athreya. एक एक्टर के तौर पर इनको खुद को एक ही फिल्म में प्रूफ करना था। इन्होंने फिल्म के स्क्रीन प्ले पर भी खुद काम किया। ये इंडिया की जासूसी फिल्म थी जिसको देसी शर्लक होम्स की तर्ज पर बनाया गया था। फिल्म को मात्र 4 करोड़ के बजट पर तैयार किया गया और फिल्म ने 20 करोड़ की कमाई करी।
फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट रही और इस फिल्म को काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल अक्लेम मिला। इस फिल्म में नवीन की एक्टिंग स्किल की खूब तारीफ हुई। इंडिया को खुद का अपना जासूस एजेंट साई मिल गया। फिल्म को अब एक जासूसी फ्रेंचाइजी के तौर पर बदल दिया गया है और भविष्य में आपको इस फिल्म के कई सीक्वल देखने को मिल सकते हैं। इसके तुरंत बाद इन्होंने छिछोरे फिल्म के जरिए बॉलीवुड में भी अपना कदम रख दिया। फिल्म में इन्होंने एसिड का रोल प्ले किया था। 50 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने 215 करोड़ की कमाई करी और नवीन को एक बार फिर इस फिल्म के जरिए सफलता का स्वाद चखने को मिला। एजेंट साई की सफलता ने नवीन को साउथ के साथ साथ नॉर्थ में भी काफी पॉपुलर कर दिया। सभी की नजर नवीन के अगले प्रोजेक्ट पर थी। 2020 के लॉकडाउन के बाद 2021 में नवीन की फिल्म रिलीज हुई। फिल्म थी jathi ratnalu। फिल्म में प्रियदर्शी और राहुल रामाकृष्णा भी हैं। ये एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म है। फिल्म की सफलता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि फिल्म को मात्र 4 करोड़ के बजट के साथ बनाया गया और फिल्म ने 75 करोड़ की कमाई करी है और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डबल ब्लॉकबस्टर साबित हुई है। पिछले कुछ समय में जितनी भी कॉमेडी फिल्में आई हैं उनमें सबसे टॉप पर jathi ratnalu को आंका जा रहा है। नवीन को फिल्म ने स्टार का दर्जा दे दिया है और ये तेलुगु सिनेमा के rising star समझ आ रहे हैं। बात करें इनके मैरिटल स्टेटस की तो मैं आपको बता दूं ये फिलहाल अभी सिंगल हैं और पूरी तरह से अपने कैरियर पर फोकस किए हुए हैं। तो दोस्तों ये रहा naveen pollyshetty पर हमारा एक डेडिकेटेड वीडियो। आपको naveen pollyshetty कैसे लगते हैं आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किस एक्टर के बारे में जानना चाहते हैं ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।